करता हूं कि सब लोग answer देंगे ना चोटे-चोटे questions है EGG questions है ठीक है पहला question है which of the following is an example of direct source direct source of study interior of the earth मलब धर्ती के अंदर क्या है इसकी study के लिए मलब इसको जानने के लिए direct किसी से पता लगा सकते हैं कि उससे धर्ती के अंदर क्या चल रहा है ग्रेविटेशन गुर्तवाक्रिशन बल्ड सिस्मिक सिस्मिक क्या होता है आपको पता है कि जिससे मतलब भुकम पाते है magnetic field बहुत से लोग magnetic field answer दे रहे हैं और यह दिये लावा volcanic eruptions अंदर से अंदर होता है magnetic field से कैसे पता चलेगा धर्ति के अंदर क्या है यह बताई यह मेरे को आप पता लगा सकते हैं लावा से तो आपको पता चलेगा नीचे से क्या-क्या पदार्त आ रहे है उनकी आप steady कर सकते हो कि नीचे चल क्या रहे है नीचे silika ज़्यादा है या iron ज़्यादा है आपको सारा का-सारा धर्ति के अंदर का सारा का-सारा चीज़े पता चलेगी पर यह magnetic field से तो पता नहीं चलेगी कैसे पता चलेगी तो किस से volcanic eruption क्या होता है जो आला मुखी का फटना उससे बहुत study करके पता लगाते कि अंदर क्या चल रहे है धर्ति के अंदर क्योंकि वही एक चीज़े जो धर्ति के अंदर से आती है तो इससे पता चल जाता है ठीक है ओके नेस्ट क्यूशन सबसे आउटरमोस्ट solid part कौन सा अर्थ का core, crust, mental, magma सबसे भाहर का part B answer आ रहा है सबका सुरोची, रमया, जीत, किरन, very good सबसे भाहर का कौन सा है crust एक दोने core भी बता है core सबसे अंदर का बेटा crust सबसे उपर का, core सबसे अंदर का और बीच का कौन सा है, mental ठीक है तो आपको यह बताई दिया था उसके अलाव, third question बताएंगे सब लोग most dense layer कौन सी है मतलब सबसे ज़्यादा घनत वाली layer कौन सी अर्थ की, core, crust, mental या magma यह बताया है कुछ लोगों ने, नेहा ने, इशा ने, सुरुची ने, अवनी ने, माधूरी ने, गोरी, रमाया, very good सबको पता है core मैंने कल भी बताया था, density नीचे की तरफ जाने पर बढ़ती है तो core सबसे नीचे है, तो सबसे ज़्यादा उसकी density होगी, very good उसके बाद में, इन में से किसको सियाल बोलते हैं सिलीका प्लस अल्यूमेनियम, core को, crust को, mental को, या नन अव्यपोग दो बताया थे, सियाल इस फ्लोटिंग उन सीमा, very good नेहा, किरन, माधूरी, इंडरपाल, अमर्दीव, रमया, विक्की, very good सब लोग, सब लोग गलत भी आंसर दे सकते हैं बर दीजी ज़रूर मैं expert करता हूँ, तो crust answer होगा इसका, sorry, crust क्यों बोल रहा हूँ, अच्छा, siyaal, okay, crust ही है, ठीक है, siyaal क्या होती है, silीका प्लस अल्यूमेनियम, जो सब से उपर रहती है, siyaal किस पर फ्लोट करती है, किस पर तैरती है, सीमा पर, ठीक है, अब बताईए, oceanic, दो तरह की crust बता है, igneous रोग की या metamorphic रोग की, एक ने granite बताया, एक ने basalt बताया, okay, granite बताया, basalt, okay, igneous भी बता रहे है, B बता रहे है, madhuri, aces, akif, good, answer is, simple है basalt, ठीक है, हमारी यहां का जो, जिस continental crust पर रहते हैं, उसको खोदोगे तो नीचे क्या जाएगा, granite, पर ocean की crust के अंदर जाओगे, तो वहां पर कैसे rocks मिलेंगे, basaltic, ठीक है, basaltic मतलब, आप लोग देख लीजेगा, basalt कैसे बनता है, थोड़ा-थोड़ा आप लोगों को भी google करना पड़ेगा, अभी मैं 40 मिनट की class में बहुत सारी चीजे नहीं बता सकता है, ट्राइ करता हूँ कि जितनी चीजे आपको exam के साफ से पता चल जाए, पर फिर भी आपको थोड़ा पता लगाना है कि basalt क्या होता है, ग्रेनाइट क्या होता है, इसके बारे में थोड़ा पता लगाना है, तो थोड़ रखती है, घरती है, constant रखती है, इशा, गोरी, मादोरी, सुरुची, आकिफ, नेहा, गुड़, अवनी, केरन, ओके, सब का answer है, increases, आप लोग सब लोग थोड़ा response fast कीजिए, इसी में मज़ा आएगा आपको धिर धिरे, जब आपके answer सही होने लगेंगे, तो मैं expect करता सब लोग answer थोड़ा से type करें, easy answer type करें, ओके, नीफे, नीफे कौन सी लेयर में होता है, nickel plus ferrous, कौन सी लेयर में होता है, सात्वा question, core, crust, mental, none of the above, इशा, माधूरी, अमर्दीव, सुरूची, नेहा, आकिफ, core, crust, mental, none of the above, core होता है, right, कल में ने बताया थे, core में होता है, nickel plus ferrous, ferrous सबसे ज़्यादा नीचे की तरफ भी होता है, ferric या ferrous, iron, ठीक है, okay, next question करते हैं, आप लोगों को आगया है, question, silica content, नीचे की तरफ जाते हैं, while we go inside the earth, नीचे की तरफ जाते हैं, तो silica भड़ता है, घ कुछ में ने, silica, अगर आ रहे हैं, तो very good, latitudes को किस के respect में नापा जाता है, access of the earth, equator, okay, equator के respect में हम लोग नापते हैं, वैसे तो center से नापते हैं, but equator से हम लोग बोलता हैं कि इससे north में या south में, इस तरह से, टीक है, okay, international deadline, दसवा question, international deadline कहां से जाती है, equator रहे, 0 degree latitude, 90 degree east longitude, या 180 degree longitude, पहले बात तो यह latitude नहीं है, आपको पता है, deadline और ग्रीन में लेटिटूड नहीं होते हैं, आप लोग याद अखिये, 180 degree को, 0 degree वाले हो क्या बोलता है, green which line, ठीक है, longitude, 0 degree latitude को क्या बोलता है, prime meridian, equator, north pole, south pole, अच्छो, इतना, अरे-अरे, क्या कर रहे हो आप लोग, क्यों इतना गल्त कर रहे हो, latitude है, meridians क्या होता है, longitudes, थोड़ा सध्यान से, meridian उका नाम है, उसका प्रयावाची है, उसका घर का नाम है, longitude, उसको क्यों ला रहे हो, आप answer में, हमने पूछा latitude, तो meridian तो होई नहीं सकता, pole भी नहीं हो सकता, answer क्या बचा इसका, equator, good, time किसके accordingly fix होता है, बताइए, latitude के साब से होता है, longitude के साब से होता है, या किसी के साब से नहीं होता है, या equator के साब से होता है, okay, okay, good, Avni, Neha, Isha, Vicky, very good, longitude से नापता है, हम लोग time को, longitude के साब से ही, longitude इसलिए काम आता है कि time को measure करने के लिए, zero degree वाली को क्या बोलता है, greenwich, वहाँ पे जो time होता है, उससे time जोड के बता जाता है, हमारे इंडिया को क्या होता है, greenwich पे जो time होता है, जोड जोड जाता है, okay, 13th question, greenwich line इन में से काँ से जाती है, इंडिया, US, इंग्लेंड या UK या उस्ट्रेलिया, very good, very good, answer is England, okay, very good, very good, surrender, good, चलिए, 14th question, इंडियन IST काँ से जाती है, 82 degree, 30 minutes, west या east या 62 degree, 30 minutes, west या east, पहली बाद तो हमको कली में ने बता है था, greenwich से हम लोग नापता हैं कि इस्ट है या west है, तो हम तो east में हैं, तो पहले तो east वाले answer हों है, और अभी अभी आज ही बता हैं, 82 degree, 30 minutes, ये छोटा से उपर जो sign होता है, ये minutes का होता है, ये degree का होता है, ऐसे ही बोला जाता है, latitude, longitude, normally किस में measure होते हैं, degrees में, टिक हैं, okay, Indian IST, IST का Indian Standard Time, longitude, ये भी short form में लिख दिया हमने, कौन से राज्य से नहीं जाता है, UP, 36 गड़, आंदरप्रदेश या भिहाग, इशा, सुरूची, विक्की, नेहा, very good, आकिव, गोरी, जीत, very good, सब को पता है, Bihar से नहीं जाता है, UP से जाता है, MP से जाता है, 36 गड़ से जाता है, अंदरप्रदेश से जाता है, Bihar से नहीं जाता है, ठीक है, maximum time zone किस देश के हैं, Canada, China, France, Russia, आपको कल बताया था, सबसे ज़्यादा किस के हैं, नहीं नहीं, Russia के नहीं है, कुछ का अंसर आ रहे हैं, Russia, France के हैं 12, Russia के हैं 11, ठीक है, अब क्योंस का अंसर दीजेगा, इसी स्पीड में जो अभी दे रहे हो, आर्क्टिका, M missile, अभी किस देश ने launch किया, आर्क्टिका, M missile, चाइना, North Korea, US या रसिया, अंसर आया है, अभी तक, एक आया, North Korea, North Korea, कुछ भी आप जैसा आपको लगता है, उस तरह का अंसर दीजे थोड़ा, कोई issue नहीं है, थोड़ा सा नाम देखिए आप, नाम से भी वह सारे चीज़ आपको मिल जाएं, ठीक है, चाइना में आर्केटिका नाम नाम नहीं होता, आप लोग डिटेक्ट करने लगिए, North Korea में भी, Korean नाम आप लोगों पता है कैसे होते हैं, Chinese, Korean या Japanese नाम, ये निटी का इस तरह के नाम कहा होते हैं, यूएस तो होता नहीं है, तो क्या बचा, रश्या आंसर है, एक ने भी नहीं दिया अभी तकी, रश्या, आप लोग थोड़े से निउस्पेपर होगरा, सब दोग रीड करना स्टार्ट कीजिए, ये सब निउस्पेपर कीजिए, ठीक है, आर्टिका, किसने, आर्केटिक के पास में कौन सा देश है, रश्या है, ठीक है, ओके, तो इससे भी पता चल जाता है, आर्केटिका, और ये इका इका लगाते हैं, रश्या वाले, इनने क काफी नामों में इका रहता है, ठीक है, तो आर्केटिक के पास में सबसे पास में कौन सा रश्या है, ठीक है, ठीक है, थोड़ा सा वर्ल्ड मैप का पता रहना चाहिए, आप लोगों को, वर्ल्ड अस्तमार डेग का मनाया जाता है, अस्तमार पता है ना आप लोगों को सां ओके एक आंसर है माई में मनाया जाता है हमेशा कौन से दिन मनाया जाता है यह देफिक्स नहीं है पर माई में मनाया जाता है कोई एक फर्स संडे को मनाया जाता है मई के यह फर्स्ट एंडडी को मना चाता है मई के तूज्डे गुटे को मना चाता है या फर्स्ट वैस्टी ना चाता है हिंट दे दिया आप लोग को आज शेतारी होगी क्या आज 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 यह Pulitzer Prize Pulitzer Prize किस फिल्ड में दिया जाता है Pulitzer Prize बहुत फेमस प्राइजर Pulitzer किस फिल्ड में दिया जाता है Journalism, Cinema, Social Services, Science Journalism पता है न पत्रकारिता Cinema, Social Science, Science बहुत फेमस प्राइजर अभी दिया गया है देखिए गंध हर न्यूश्पेपर में आ रखे जनलिज्म पत्रकारिता की मामले में पत्रकारों में से किसी को मिला है क्या अपने अभी तो किसी को मिला नहीं तो ये बहुत सारे इसमें स्ट्रेणियां रहती है बेस्ट फोटोग्राफिका भी मिलता है पत्रकारिता में भी बहुत सारी स्रेणियां होती है तो ये जनलिज्ट के पत्रकारिता के फिल्ड में मिलता है ये आप क्यूशन पढ़िए अब 200 क्यूशन ये इंट्रनेशनल बैंक फोर रीकॉंस्ट्रक्शन एन्ड डवल्लपमेट आई बी बि वर्ट किसकी लैंडिंग आह्म लैंडिंग मलब जो पैसा देती है इन में से किसकी लैंडिंग आहे अधी वी को पता होना चीओं आपको आपको इसियं डेवल्लप्मेंट बैंक नाम वर्ल्ड बैंक का नाम वर्ल्ड बैंक है, RBI का नाम रिजर्ब बैंक ओफ इंडिया है, OECD, तो डावलप कंट्रीज का ओर्गनेशन, ओर्गनेशन फोर एकोनमिक कोपरेशन आप लोगों को क्या लगता है, RBI किसको लेंड देगा, किसको पैसा देगा, किसी को भी नहीं देगा, वो को इंटरनेशनल कहां से पैसा देगा, अपने देश में तो पैसे है ने, तो क्या बच गए, ADB बच गया, OECD बच गया, OECD, पूरट सिर्फ डवलप कंट्रीज है न जो अच्छे वाले, US और अगरा, यह लोगों ने मिलके एक मना रखा है, वो भी देता है फंड, पर इस तरह से भार ज्यादा फंड ने देती, तो वर्ल्ड बैंक, ADB बच गया, यह पहला वाला एशिया का डवलप्मेंट बैंक है, इसने कोरोना में अभी हमको पैसे दिये है, इसका मतलब यह नहीं कि वो फ्री में पैसे देते हैं, वो पैसे देते हैं, वापस से लेते हैं, बस कम ब्याज पर देते हैं, तो IBRD किसका एक विंग है, वर्ल्ड बैंक, आपको पता होना चाहिए, वर्ल्ड बैंक के बारे में आप जरूर से पढ़ लेना, अगर आग वर्ल बैंक एक तरह से जब वर्ल्ड बार टू हुआ था, तो यूरोप सारा तैसनेस हो गया था, आपस में एक दूसरे को मार मोर के, और वहाँ पर सारी चीज़े खतम हो गई थी, तो एक बैंक मना दिया गया, जो उसको रीकंस्ट्रक्ट करें, वापस से पुना निर्मान करें यूरोप का, तो उसके लिए ये बैंक बनाया गया था, IBRD, अब तो सबको लोन देता है, पूरे वर्ल्ड में, अब वहाँ पे तो उनको लोन लेने की जरूरत नहीं, यूरोप में सारे डॉलप देश हैं, सारे विक्सित देश हैं, तो उनको जरूरत नहीं है, तो अ जिकर मतलब सराब, दारूपे, कौन से देश ने, कौन से स्टेट ने, स्पेशल कोरोना फीज लगाई है, फीज लगा दी, तमिल नाडू, आंधर प्रदेश, गोवा या डेली, दिल्ली में अरुनित के जड़वालें लगा दी है, अलग से फीज, इस से जो भी पैसा आए प्रदेशन, फायरफाइटर्स जानते हैं आप, बताईए, सी बता रहे हैं, ओके गुड़, और चार मही गुड़, ओके आपको सब को पता होना चाहिए, चार मही को इंटरनेशन, फायरफाइटिंग डेव, फायरफाइटिंग जो आगवाग बुझाते हैं, उनके, ठीक है, तो यह पता होना चाहिए, चार मही को बनाए जाता है, UNGA, UN मतलब आपको United Nation का नाम पता है, सारे पूरे वर्ल्ड के, सारे देशी लगबग उसके मेंबर्स हैं, वो सारे एक जगह मिलके, सारी पूरे वर्ल्ड के लिए व्यवस्ताई बनाते हैं कि क्या चलना चाहिए वर्ल्ड में, कैसा सिस्टम होना चाहिए, जैसे डबलू एचो जो है, वो भी UN का ही एक पार्ट है, मतलब उसका ही एक अंग है, तो यह एक बहुत बड़ी संस्ता है, और इसकी असेंबली होती है, मतलब सारे देशों के परमुक परमुक आदमी उसमें नॉमिनेट होते हैं, और उसको बोलते हैं, UNGA, United Nations General Assembly, आम सबा, United Nations की, जैसे आपके गाउं में या कहीं पर सरपंच होता है, पंच सारे होते हैं, पंचों में से एक सरपंच होता है, तो इसी तरह से गाउं तो पूरा ही कोफी अनान अंसर दिया है, किसी ने कोफी अनान पहले थे, ठीक है, अब नहीं है कोफी अनान, और बताईए, वैसली, यह कोई रशिया का बंदे हैं, वैसे ही रशिया के डिप्लोमेट है, United Nations में हैं, बट यह नहीं है, ओके और क्या, COD में से बचा, प्लीपो ग्रेंडी, बताईए, ओके, आंसर D है, ज्यादा नहीं जाते हैं, तिजानी मोहमद बंदे, नाइजीरिया का बंदा है, पिछले सेप्टमबर 2019 में ही है, बना है, ठीक है, अब ज्यादा इसमें आपको नाम याद रखना है, आपको नाम बंदे, बढ़िया नाम आप बताईए, अभी पार्लेमेंट की नई पार्लेमेंटरी बिल्डिंग बनने वाली है, अभी वाली बिल्डिंग कैसी है, थोड़ा गोला काल टाइप की, अभी जो नई बिल्डिंग मने की, उसकी सेप क्या हो रहेगी, तिर कोण होगी, स्क्वायर होगी, रेक्टेंगल होगी या सर्कुलर होगी 24 वा आंसर दीजिए आज कल काफी चल रहा है पालियमेंट की विल्डिंग सर्कुलर ओके सर्कुलर बोल रहे हैं अभी-अभी अपनी जो वन विभाग है इसको बनाने के लिए सर्कुलर तो अभी वाली यह लगबाग और कुछ अंसर दीजिए इसकी सेफ होगी ट्रैंगुलर आप पड़िए निउस्पेपर में अभी आ रहा है सब कुछ है ट्रैंगुलर इसकी सेफ है अभी यहां पर एक स्पेशल स्वर्य यह ट् इंडिया ने जो माइग्रेंट लेबरर्स मतलब मजदूर फस गयते हैं उनके लिए एक अभी स्पेशल रेल चलाई कोवीड इस्पेशल नाम है उसका सर्मिक स्पेशल है माइग्रेंट स्पेशल है या रक्षा स्पेशल है ओके वह बहुत फास्ट आंसर आ रहा है कोवीड स्पेशल के बारे में कोई सिन लोगों ने सर्मिक स्पेशल भी बोल दिया बताई बताई यह लाश्ट तीन चार क्यूशन से कोवीड नाम है तो कोई जर्वई नहीं है इतना थोड़ना डराएंगे कोवीड नाम उसको देखे उसका नाम आंसर है सर्मिक स्पेशल रक्षा स्पेशल नहीं है इसका नाम है सर्मिक माईगरेंटिस के लिए है तो सर्मिक नाम हो बस ओके आगे वाला क्यूशन में स्टार्ट करते हैं अभी कौन से स्टेट ने कौन से स्टेट ने मुख्य मंत्री सहरी रोजगार गारंटी योजना स्टार्ट किया मतलब वो 120 दिन जो क्या अभी एमप्लोइमेंट जिसको जिसके पास रोजगार नहीं 120 दिन का रोजगार देगा या अरभन अरिया मतलब शहरी इलाकों में तो बताइए उत्राकंड हिमाचल पर्देश यूपी राजस्तान मोख्यमति सहरी रोजगार है लोग कि राजस्तान भी बता है वी इस अंसर हमाचल परदेश में यह मोख्य मत्यस धर ही रोजगार गारंटी योजना स्टार्ट किया है कि मतलब 120 दिन का रोजगार देंगी देंगी इंडिया के कौन से फोटो जनलिस्ट ने अभी ही पॉलिचर पाइस जीता है मैंने पहले बोला था जनलिस्ट इसपेशली जो हमारे टिवी स्वे जनलिस्ट आते हैं पर फोटो जनलिस्ट जो र्ट हुथ है उ feel अगर अकलिक रिए और उनके नीचे उसका कमेंट से लिगते हैं कि य era कि आपने निउस्पेपर में एक कोलम आता है जिस पर फोटो ही रहती है उसके नीचे कुछ ना कोशे उसके बारे में लिखा जाता है तो इन में से किन लोगों ने फोटो जनलिस्ट केटेगरी में अवार्ड जीता है पुलिस जर अभी बताया था मैंने अभी किसी ने मेरे को मेसेज भी किया था कि इन्होंने आपने तो जीता है हमारे देश में आपने बोला नहीं जीता है बट हाँ ठीक है फोटो जनलिस्ट केटेगरी में जीता है दार यसिन मुकतार खान और चन्नी आनंद यह सबीने जीता है तिनों के टीनों ने जीता है यह प्राइस को जीता है कौनर यसिन मुकतार खान चन्नी आनंद इन लोगों क mostly consist today भारेगा देज Jest जीतेगा ование हमने अभी केंपेइज चला है और त्डीजु अखरारणि है तो की त niveau लुफ लग से ऐसे हो एक तरह से इंस इन disrupt быстрर हो आप लोग रुकिए एक पहले आप लोग फहले थोड़ा जान लीजे तभी आपको याद रहेगा ना तो याद ने रहेगी जिए फेपड़ों में इंफेक्शन स्टार्ट हो जाता है ठीक है तो फेपड़ों में तो कोरोना की बुझे से इंफेक्शन स्टार्ट हो जाता है ध कुछ लोगों बोले हैं 2022 अभी खतम करतेंगे दो साल में अभी हर साल दो लाख लोग मरते हैं टीबी से इस टाइम पे पोरोना उसके आगे कुछ भी नहीं है यह आप समझेगा तो दो साल में हम लोग खतम कर लेंगे कि 2025 तक का हमारे एम ठीक है आप लोग याद रखी कि 2025 से टीबी हारेगा देश जीतेगा अभी हर्श वर्दन हमारे जो हेल्थ मिनिस्टर ही नोंने लॉंच किया था थोड़े मैनों पहले ठीक है आपको पता होगा बीबी लाल कल परसूं का क्यूशन इसने में वह पसे डाला बीबी लाल की अभी 100 वर्थ हैं अनुश्टरी मनाई लिए सेकेंड बोप में को यह क्या थे साइंटिस्ट और्केलोंजिस्ट पॉलेटिशनमें सिंगर आपको पता हुदा होता है कि और की ओके आपको पड़ रहे हैं मतलब पूरानी क्ल alan सेज को पढ़़ के आं रहे हैं इनमें से क्या एम करता है कि मेन इस्टिर रिवर मैनेजम्मेंट इन सिटी अर्बन प्लानिंग हो तो रिवर को जरू न कि Are there क lifestyle न थो प्रेज है है कि या कोई साब है उकर चैयं सिसे के साथ आज क्लास होती है और आप लोगों के पास PDF चली जाएगा PDF को एक बार revise जरू का लीजिएगा और उसके अलावा अगर किसी को problem हा तो YouTube पे इसके link पे जाके और वीडियोज देख सकते हैं Thank you, thank you very much आजिक क्लास यहीं खतम होती है Thank you